हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करने वाले हैं trident के बारे में। लगातार आठ दिन की तेज़ी के बाद एक साइडवेज मूव देखने को मिल रहा है। कई लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछा है, सर क्या हम यहाँ से बेचकर एग्जिट हो जाएँ? उन सब के लिए मेरा आंसर नो है। किस लिए मैं कह रहा हूँ वो भी हम आगे वीडियो में बात करेंगे फ्रेंड्स। और एक latest news निकल कर आई है trident के बारे में, जो कि एक पॉजिटिव न्यूज़ है और यहाँ से दोबारा से एक अपर सर्किट लगाता हुआ दिख सकता है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे डेटा क्या दर्शा रहा है, क्या यहाँ तेज़ी बनेगी या जो ऑलरेडी प्रॉफिट में है उन्हें प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेना चाहिए, और जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं उन्हें क्या करना चाहिए। और दो latest news निकल कर आए हैं फ्रेंड्स, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, क्या latest news निकल कर आए हैं और इसका असर trident पर क्या हो सकता है। आपके सारे सवालों का जवाब हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, एंड तक बने रहिए। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। इसने क्लोजिंग दी है फिफ्टी फोर रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो 0.92% की हल्की सी तेज़ी देखने को मिली। ये हर रोज़ की तरह एक अपर सर्किट लगा दिया था, लेकिन जैसे कि आपको पता ही है कभी भी शेयर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं चलता, वहां पर प्रॉफिट बुकिंग तो आती है। उसी प्रकार से आपको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। आज बहुत ही अच्छा डेटा निकल कर आया है जो कि दर्शाता है कि आने वाले समय में दोबारा से अपर सर्किट लग सकता है। ये ओपन हुआ था फिफ्टी सिक्स रुपीज़ पर, ये हाई लगा फिफ्टी सिक्स रुपीज़ एटी फाइव पैसे और ये लो लगाया फिफ्टी टू रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे। अगर आप इस ट्रेंड को देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे लाइन दर्शाती है, यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, इसके बाद एक साइडवेज चलने लगा trident का शेयर। चलिए अब हम एनएसई पर भी देख लेते हैं कैसा कारोबार था। यहाँ आप देख सकते हैं क्वांटिटी ट्रेडेड है six crore twenty three lakhs fourteen thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है two crore ninety five lakhs ninety six thousand की। परसेंटेज में देखें तो forty seven point five zero percent की डिलीवरी उठाई गई है, जो कि फिफ्टी परसेंट के करीब है। अगर हम बीएसई पर देखें तो क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore sixty seven lakhs seventy one thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और एटी फाइव लैक्स ट्वेंटी थाउजेंड की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखें तो 50.80% की डिलीवरी उठाई गई है। काफ़ी दिनों के बाद एक वॉल्यूम में बढ़त देखने को मिली है, वरना यह अपर सर्किट लगाता हुआ जा रहा था और कोई इसे सेल करने के लिए रेडी नहीं था। लेकिन आज एक बड़ी मात्रा में ट्रेडिंग भी हुई है और डिलीवरी भी उठाई गई है। चलिए अब हम वॉल्यूम एनालिसिस कर लेते हैं। वन मंथ का एवरेज है थ्री करोड़, वन वीक का एवरेज वन करोड़ और कल इसमें थ्री करोड़ का वॉल्यूम था और फ्राइडे नाइन करोड़ का वॉल्यूम। वॉल्यूम में एक बड़ा स्पाइक देखने को मिला है फ्रेंड्स, क्योंकि जो trident के शेयर होल्ड करते हैं उनके माइंड में एक पैनिक देखने को मिला जिसकी वजह से सेलिंग आई थी।
चलिए अब हम प्राइस रिटर्न प्रोफ़ाइल भी देख लेते हैं नीचे से। अगर हम फाइव इयर्स का रिटर्न देखें तो 829.61 परसेंट का रिटर्न दिया है। थ्री इयर्स में 729.89 परसेंट का रिटर्न दिया है। टू इयर्स में 713.06 परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर हम वन ईयर का रिटर्न देखें तो 434.02 परसेंट का रिटर्न दिया है और ईयर टू डेट यानी कि जनवरी से लेकर अब तक 448.08 परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर हम सिक्स मंथ्स का रिटर्न देखें तो 235.29 परसेंट का रिटर्न दिया है। थ्री मंथ्स में 112.35 परसेंट का रिटर्न और वन मंथ में 34.87 परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछले 14 दिन में जैसे ही आपने देखा है, अपर सर्किट लगाकर लोअर सर्किट दिखा चुका था trident, इसलिए माइनस वन पॉइंट टू एट परसेंट का रिटर्न दिया है और पिछले सात दिन में 15.34 परसेंट का रिटर्न दिया है। चलिए अब हम चार्ट पर भी बात कर लेते हैं, इंडिकेटर्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं और और कैंडल स्टिक पैटर्न क्या बन रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं लगातार छः दिन के अपर सर्किट के बाद एक हैमर बनाया है trident ने और जिस तरह का कैंडल बनाया है मुझे लगता है यहाँ से दोबारा से एक तेजी पकड़ता हुआ दिख सकता है। यहाँ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उस पर आकर रुका हुआ है। अगर हम विलियम परसेंटेज देखें तो ना ये ओवरबॉट की जोन में है ना तो ओवरसोल्ड की। एमएसीडी अभी क्रॉसओवर करने के लिए रेडी हो चुका है। आरएसआई भी पॉजिटिव इंडिकेट कर रहा है। प्रेजेंटली सभी इंडिकेटर्स पॉजिटिव इंडिकेट कर रहे हैं। यहाँ दोबारा से एक अपर सर्किट लगाता हुआ दिख सकता है trident. किस लिए मैं कह रहा हूँ वो भी हम न्यूज़ में बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं तो पैनिक मत होइए। ये वीडियो देखने के बाद आपको दोबारा से कॉन्फिडेंस आ जाएगा। इसे होल्ड करके चलने में ही समझदारी है। चलिए हम देख लेते हैं क्या न्यूज़ निकल कर आई है। Trident gains on decent November 2021 production update. Trident का प्रोडक्शन और सेल का डेटा निकल कर आया। अगर आप यहाँ देखेंगे Trident rose 1.75 percent to rupees 55.10 after the firm announce a satisfactory production update for November 2021। ये डेटा निकल के आने के बाद जो गिरावट हो रही थी, जो प्रॉफिट बुकिंग हो रही थी, वो थम गई और दोबारा से इसमें फ्रेश बाइंग देखने को मिली। यहाँ आप देख सकते हैं टेक्सटाइल डिवीजन और बाथ लिनन में 6.47 परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, जो कि निकल कर आ रहा है 4,902 मेट्रिक टन, जो कि कंपेयर टू 2020 नवंबर के मुकाबले 6.47 परसेंट की स्पाइक देखने को मिला है। और अगर हम बेड लिनन के बारे में बात करें तो 2.40 परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। पिछले नवंबर 3.32 मिलियन मेट्रिक था और इस नवंबर 3.40 मिलियन मेट्रिक। अगर हम ओवरऑल देखें तो 2.40 परसेंट का जंप देखने को मिला है प्रोडक्शन में। अगर हम यान देखें, यान में तो एक बड़ी जंप देखने को मिली है जो कि 18.55 परसेंट है लास्ट नवंबर के मुकाबले। तो ये एक डेटा निकल कर आया है फ्रेंड्स, जिसे हम लेकर चल सकते हैं आने वाले क्वार्टरली रिजल्ट में और एक अच्छा प्रॉफिट पोस्ट करता हुआ दिख सकता है trident, और दोबारा से ये क्वार्टर में भी आपको डिविडेंड देखने को मिल सकता है। और जिस तरह की तेज़ी लगाया है इस क्वार्टर में, उसे कंसिडर करते हुए trident बोनस भी देता हुआ दिख सकता है।
अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं तो इसे होल्ड करके चलिए, क्योंकि जिस तरह का डेटा निकल कर आया है, जो मैनेजमेंट ने शेयर किया है, उसे कंसिडर करते हुए एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अगर हम आगे देखें तो पेपर और केमिकल में भी एक अच्छा जंप देखने को मिला है। अगर हम पेपर में देखें तो 5.60 परसेंट का प्रोडक्शन में स्पाइक देखने को मिला और केमिकल के बिजनेस में भी 8.68 परसेंट का प्रोडक्शन में बढ़त देखने को मिली है। ओवरऑल देखा जाए तो बहुत ही अच्छा डेटा पोस्ट किया है trident के मैनेजमेंट ने। इसे कंसिडर करते हुए आप होल्ड करके चल सकते हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं क्या निकल कर आई है। यहाँ आप देख सकते हैं एनालिस्ट का मानना है trident और इंडो काउंट ये एक बहुत ही अच्छे स्टॉक है टेक्सटाइल सेक्टर में और इस पर पैसा लगाया जा सकता है। कई एनालिस्ट ने trident को अपने रेडार पर रखा हुआ है और लगातार इसमें कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही है। जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा इस लेवल पर भी आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एसआईपी में इन्वेस्ट कीजिए, यानी कि थर्टी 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 परसेंट में स्प्लिट कर कर अपने इन्वेस्टमेंट को इन्वेस्ट कीजिए ताकि आपको एक अच्छा मुनाफा देखने को मिले। अगर मंडे इसमें एक अपर सर्किट लगाता है तो मुझे लगता है ये 60 के पार भी जाता हुआ दिख सकता है। और जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखा है उन्हें तो होल्ड करके चलना चाहिए, क्योंकि आपको आने वाले समय में ये मालामाल बना सकता है। अगर आपने three to five years hold करके रख लिया तो ये 150 के ऊपर भी जाता हुआ दिख सकता है। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव दिखा तो लाइक कर कर इनकरेज करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले।